C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छः के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग एक।
Audiobook Apni Zaban छठी जमात के लिए।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग एक का पंद्रहवां सबक।
सबक नंबर पंद्रह, Kabuliwala, मुसन्निफ रविंद्रनाथ टैगोर। सफ़ा नंबर पिचानवे।
मेरी पाँच बरस की बच्ची, जिसका नाम मुन्नी है, घड़ी भर को खामोश नहीं रहती। एक दिन सुबह सवेरे मैं अपने नॉवेल का सत्तरवां बाब लिख रहा था, मुन्नी ने आकर कहा,
बाबूजी, सुबोध कौवे को काग कहता है, वो कुछ नहीं जानता।
सुबोध मेरा नौकर था और उससे पहले कि मैं कुछ कहूँ, उसने दूसरी बात शुरू कर दी।
देखिए बापूजी, भोला कहता है कि आसमान में हाथी अपनी सूंडों से पानी बरसाते हैं। भोला ऐसी ही झूठी बातें करता है।
मैंने हंसकर मुन्नी से कहा, <laughs> मुन्नी, तू भोला के साथ जाकर खेल, मुझे इस वक्त काम करना है। मेरा घर सड़क के किनारे है। एक दिन मुन्नी मेरे कमरे में खेल रही थी। अचानक वो खेल छोड़कर बरामदे में दौड़ गई और ज़ोर ज़ोर से काबुली वाले, ओ काबुली वाले पुकारने लगी।
काबुली वाले, ओ काबुली वाले। सफ़ा नंबर छियानवे।
काबुली वाले के कंधे पर मेवे का थैला और हाथ में अंगूरों की पिटारी थी। मोटे मोटे कपड़े का ढीला ढाला कुर्ता पहने, साफा बांधे, लंबे डील डॉल का एक Kabuliwala सड़क पर आहिस्ता आहिस्ता चला जा रहा था। मुन्नी की आवाज़ सुनकर हंसमुख काबुली वाले ने घूम कर देखा। मुन्नी घबरा गई और उस काबुली वाले को फाटक में अंदर आता देखकर भाग गई। इसलिए कि मुन्नी की माँ कहा करती थी कि काबुली वाले बच्चों को थैले में डालकर ले जाते हैं। मैंने मुन्नी का खौफ दूर करने के लिए उसको अंदर से बुलाया। Kabuliwala अपनी झोली से किशमिश निकालकर मुन्नी को देने लगा। मुन्नी किसी तरह लेने पर राज़ी न हुई। उसका शुबा और भी बढ़ गया। वो डरकर मुझसे लिपट गई। काबुली वाले से मेरा तारुफ इस तरह हुआ। मैं एक रोज किसी ज़रूरी काम से बाहर जा रहा था। दरवाजे पर देखा कि मुन्नी उस काबुली वाले से बड़े मज़े से बातें कर रही थी। वो बादाम और किशमिश लिए हुए थी। मैंने काबुली वाले से कहा, ये सब क्यों दिया? अब मत देना। ये कहकर मैंने जेब से अठन्नी निकालकर काबुली वाले को दी। उसने बिला झिझक अठन्नी लेकर जेब में डाल ली। जब मैं काम से लौटकर घर आया तो मैंने देखा कि उस अठन्नी की वजह से घर में बड़ा शोर मचा हुआ है। मुन्नी की माँ उससे डांट कर पूछ रही थी कि तूने उससे अठन्नी क्यों ली? मुन्नी की आँखों में आँसू भर आए। उसने कहा,
मैंने नहीं मांगी, वो अपने आप दे गया।
मैं मुन्नी को लेकर बाहर चला गया। मालूम हुआ कि ये Kabuliwala का दूसरा फेरा नहीं था। वो रोज रोज घर आता था और पिस्ते बादाम देकर उसने मुन्नी से दोस्ती कर ली थी।
सफ़ा नंबर सत्तानवे।
Kabuliwala का नाम रहमत था। रहमत और मुन्नी की उम्र में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। फिर भी दोनों एक दूसरे के दोस्त हो गए। उन दोनों में कुछ बंधी टिकी बातें होती थीं। Kabuliwala कहता, अरे मुन्नी, ससुराल जाओगी? मुन्नी नहीं जानती थी कि ससुराल किसे कहते हैं, लेकिन भला वो चुप रहने वाली कहाँ थी। वो उल्टा Kabuliwala से पूछती,
तुम ससुराल जाओगे?
रहमत घूंसा तान कर कहता, मैं तो ससुरे को मारूँगा। ये सुनकर मुन्नी खूब हंसती। हर साल जब जाड़े का मौसम खत्म होने लगता तो रहमत अपने वतन जाने की तैयारी करता और घर घर जाकर अपना रुपया वसूल करता, मगर एक बार मुन्नी से मिलने ज़रूर आता। एक दिन मैं अपने कमरे में बैठा पढ़ रहा था, अचानक गली में बड़ा शोर गुल सुनाई दिया। मैंने खड़े होकर देखा, रहमत को दो सिपाही बांधे लिए जा रहे थे। पीछे से लड़कों और राहगीरों का मजमा चला रहा था। रहमत के कुर्ते पर खून के धब्बे थे और एक सिपाही के हाथ में खून से भरी छुरी थी। मैं भागा गया और सिपाहियों को रोककर पूछा, क्या बात है? मालूम हुआ कि पड़ोस में एक चपरासी ने रहमत से एक चादर ली थी और अब वो दाम देने से इनकार करता था। इस पर झगड़ा हो गया और रहमत ने गुस्से में चपरासी पर छुरी से हमला कर दिया। रहमत इस बेईमान चपरासी को सैकड़ों गालियाँ दे रहा था। इस बीच में Kabuliwala ओ Kabuliwala पुकारती हुई मुन्नी भी वहाँ आ गई।
Kabuliwala, ओ Kabuliwala,
रहमत का चेहरा दम भर के लिए खुशी से खिल उठा। मुन्नी ने आते ही उससे पूछा।
तुम ससुराल जाओगे?
रहमत ने हंसकर कहा, हाँ वहीं जा रहा हूँ। उसने देखा कि इस जवाब से मुन्नी को हँसी आ गई। तब उसने घूंसा दिखाकर कहा, मैं ससुरे को मारता तो ज़रूर, लेकिन क्या करूँ, मेरे हाथ बंधे हुए हैं। कुछ दिनों के बाद इस जुर्म में रहमत को सात साल की सजा हो गई। इस वाकये के बाद कई दिन गुजर गए। मुन्नी Kabuliwala को भूल गई। मुन्नी बड़ी हो गई और फिर उसकी शादी भी तय हो गई। आखिरकार शादी की तारीख आ पहुँची।
मेहमानों से घर भरा हुआ था। मैं अपने कमरे में बैठा कुछ काम कर रहा था। अचानक उस वक्त रहमत वहाँ आ गया।
सफ़ा नंबर अट्ठानवे।
पहले तो मैं उसको पहचान न सका। उसकी हँसी से समझ गया कि ये रहमत है। मैंने पूछा, क्यों रहमत, कब आए? ओए लाले मेरी जान, कल ही शाम को जेल से छूटा हूँ। मैंने कहा आज तो मैं बहुत मसरूफ हूँ, फिर कभी आना। वो उदास होकर जाने लगा, लेकिन फिर हिचकिचाते हुए बोला बाबूजी, मुन्नी कहाँ है? मैंने कहा, आज घर में काम है, मुन्नी से भी मुलाकात ना होगी। वो उदास हो गया। अच्छा बाबूजी सलाम, कहकर जाने लगा। मुझे जैसे धक्का सा लगा। जी चाहा कि उसको बुला लूँ। इतने में देखा कि वो खुद ही वापस आ रहा है। वापस आकर उसने कहा, ये कुछ किशमिश बादाम मुन्नी के लिए लाया था, उसको दे दीजिए। मैंने उसकी कीमत अदा करनी चाहिए। तब उसने मेरा हाथ पकड़ लिया और कहा, ओए, आपकी मेहरबानी मैं कभी नहीं भूल सकता। मुझे कीमत ना दीजिए। बाबूजी, मुन्नी जैसी मेरी भी बेटी है, इसीलिए मैं उसके लिए मेवा लाता था। मैं यहाँ सौदा बेचने नहीं आता। इतना कहकर उसने कुर्ते के अंदर से एक मैले कागज़ की पुड़िया निकाली। बड़ी एहतियात से पुड़िया खोलकर मेरे सामने रख दी। उस कागज़ पर एक छोटे से हाथ का निशान था। अपनी बेटी की इस निशानी को छाती से लगाकर रहमत इतनी दूर से मेवा बेचने कलकत्ता आया था।
सफ़ा नंबर निन्यानवे।
ये देखकर मेरी आँखों में आँसू आ गए। मैं सब कुछ भूल गया। बस ये बात याद रह गई कि मैं भी बाप हूँ और वो भी बाप है। मैंने उसी वक्त मुन्नी को अंदर से बुलाया। मुन्नी शादी के कपड़े और जेवर पहने हुए आई और शर्माई शर्माई मेरे सामने खड़ी हो गई। उसको देखकर Kabuliwala घबरा सा गया और बात भी ना कर सका। फिर उसने हंसकर कहा, <laughs> मुन्नी, तू ससुराल जा रही है। अब मुन्नी ससुराल के मायने समझने लगी थी। उसने शर्मा के सर झुका लिया। रहमत कुछ सोचकर ज़मीन पर बैठ गया, जैसे उसको यकायक एहसास हुआ कि उसकी लड़की भी इतने दिनों में बड़ी हो गई होगी। इन आठ बरसों में उसका क्या हुआ, कौन जाने। वो उसकी याद में खो गया।
मानी याद कीजिए।
बाब,
किताब का एक मुकम्मल हिस्सा, दरवाज़ा,
साफा,
पगड़ी,
ज़मीन आसमान का फ़र्क,
बहुत बड़ा फ़र्क,
खौफ,
डर,
मजमा,
भीड़,
शुबा,
शक,
मसरूफ,
काम में लगा हुआ,
एहतियात, मेवा,
चौकसी, सूखे फल जैसे पिस्ता, बादाम, किशमिश वगैरह।
पुड़िया,
कागज़ का छोटा सा टुकड़ा जिसमें कोई चीज़ लपेटी जाए।
सौदा,
वो सामान जो खरीदा और बेचा जाए।
यकायक।
अचानक, सफ़ा नंबर सौ।
सोचिए और बताइए।
एक, मुन्नी कौन थी?
दो, मुन्नी ने बाबूजी से सुबोध की क्या शिकायत की?
तीन, Kabuliwala का हुलिया कैसा था?
चार, Kabuliwala को देखकर मुन्नी क्यों घबरा गई?
पाँच, मुन्नी की माँ उसे किस बात पर डांट रही थी?
छह, वतन जाने से पहले Kabuliwala घर क्यों जाता था?
सात, Kabuliwala को जेल क्यों भेजा गया?
आठ, Kabuliwala मुन्नी को अपनी झोली से क्या दिया करता था?
नौ, Kabuliwala के पास अपनी बेटी की क्या निशानी थी?
दस, मुन्नी को देखकर Kabuliwala को क्या याद आया?
खाली जगह को सही लफ्ज से भरिए।
एक, मैं अपने नॉवेल का खाली जगह बाब लिख रहा था।
दो, Kabuliwala से मेरा खाली जगह इस तरह हुआ।
तीन, Kabuliwala का नाम खाली जगह था।
चार, पीछे से लड़कों और राहगीरों का खाली जगह चला आ रहा था।
पाँच, Kabuliwala कहता, मुन्नी खाली जगह जाओगी।
छः, रहमत घूंसा तान कर कहता, मैं तो खाली जगह को मारूंगा।
सात, रहमत घर घर जाकर अपना रुपया खाली जगह करता।
आठ, मैंने कहा, आज तो मैं बहुत खाली जगह हूँ।
नौ, उस कागज पर एक छोटे से खाली जगह का निशान था।
दस, उसको खाली जगह एहसास हुआ कि उसकी लड़की भी इतने दिनों में बड़ी हो गई होगी। सफ़ा नंबर एक सौ एक।
यहाँ दिए हुए लफ्जों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
साफा,
डील डॉल, मसरूफ,
खौफ, एहतियात,
इन लफ्जों के मुतज़ाद लिखिए।
दोस्त, बेईमान, खुशनुमा, इनकार,
पीछे, खुशी, उल्टा। यहाँ लिखे हुए मुहावरों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
दाम वसूल करना,
लेन देन करना,
वार खाली जाना,
हक मारना।
माल दबा लेना।
वाहिद से जमा और जमा से वाहिद बनाकर लिखिए।
बातें,
आँसू,
राहगीर, मेवा,
लड़की, सिपाहियों, मेहमानों।
चादर, बरसों।
यहाँ दिए हुए जुमलों को कहानी की तरतीब से लिखिए।
एक, मुन्नी की माँ उससे डांट कर पूछ रही है कि तूने उससे अठन्नी क्यों ली?
दो, रहमत का चेहरा दम भर के लिए खुशी से खिल उठा।
तीन, दरवाजे पर देखा कि मुन्नी उस Kabuliwala से बड़े मज़े से बातें कर रही थी।
चार, मुन्नी बड़ी हो गई और फिर उसकी शादी भी तय हो गई।
पाँच, मेरी पाँच बरस की बच्ची जिसका नाम मुन्नी है, घड़ी भर को खामोश नहीं रहती।
छह, अब मुन्नी ससुराल के मानी समझने लगी थी। उसने शर्मा के सर झुका लिया।
सात, ये कुछ किशमिश बादाम मुन्नी के लिए लाया था, उसको दे दीजिए। सफ़ा नंबर एक सौ दो।
सही जुमलों के सामने सही और गलत के सामने गलत का निशान लगाइए।
एक, मेरी छह बरस की बच्ची जिसका नाम चुन्नी है।
दो, सुबोध नौकर का नाम है जो कौवे को काग कहता है।
तीन, मेरा घर सड़क से दूर है।
चार, Kabuliwala हंसमुख था।
पाँच, Kabuliwala ने कहा, मुन्नी ससुराल जाओगी।
छह, Kabuliwala हर साल जाड़े के मौसम में आता था।
सात, Kabuliwala का नाम अजमत था।
गौर करने की बात।
सबक में एक लफ्ज़ सुसरे आया है जिसके मानी ससुर हैं, लेकिन ये लफ्ज़ छेड़छाड़, हँसी मजाक, प्यार और तंज के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है।
अभी आप सुन रहे थे Apni Zaban भाग एक का पंद्रहवां सबक। इसके बाद सबक सोलह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.